Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं पूनम आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस नए वीडियो में और नई रेसिपी बिल्कुल यूनिक और नाश्ता बनने वाला है। तो इसके लिए मैंने ली है मटर एक कप। आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग मटर कम ज़्यादा कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि मैंने एक कप लिए तो आप भी लो। चलो ये तो बात की बात है, मैं आगे बताती हूँ। मैंने लिए पालक धो के अच्छे से रख ली थी, उसके बाद लिए हरा धनिया और हरी मिर्च, और इन सभी को अच्छे से पानी में बॉइल्ड करना है कम से कम तीन से चार मिनट तक, जब तक कि इसका अच्छे से कलर ना निकल जाए, कुछ इस तरीके से उबलने ना लग जाए, तब तक हमें इसे बॉइल्ड करना है बिल्कुल बढ़िया से। तो ये हमारी पालक और मटर बिल्कुल बढ़िया से बॉइल्ड हो चुके हैं। जैसा कि आप लोगों को पता ही है सर्दियों का सीज़न है तो मटर बहुत ही ईजिली मिल जाती है। तो ये तो हो गई मटर और पालक की बात। अब हम रेडी करते हैं इसके अंदर डालने वाला स्टफिंग। तो इसके लिए मैंने लिए हैं चार आलू बॉइल्ड किए हुए। चार आलू जो है मैंने बॉइल्ड करे हुए लिए थे और इसमें डालूंगी मैं नमक, रेड चिल्ली पाउडर, हरा धनिया बारीक कट किया हुआ और इसका पेस्ट बनाऊंगी बिल्कुल बढ़िया से। ये हमने बना लिया। आप चाहे तो इसमें पनीर वगैरह भी ऐड कर सकते हो, आपकी इच्छा है। और ये हमने जो मटर पालक बॉइल्ड की थी वो है, तो इसको डालेंगे हम बारीक पीसने के लिए नमक, लाल मिर्च, तीखा थोड़ा ज़्यादा पसंद है इसलिए ज़्यादा तीखा कर रखा है मैंने। आप अपने मर्जी के अकॉर्डिंग तीखा फीका कर सकते हो, ज़रूरी नहीं मैंने इतनी सारी लाल मिर्च डाली तो आप भी डाल दो। एक कटोरी भर के गेहूं का आटा उसमें डालेंगे जो हमने पेस्ट बनाया है, ताकि आटा हमारा बिल्कुल ही ग्रीन बने। जैसे हम नॉर्मली डो आटे का लगाते हैं वैसे ही लगाना है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना। ये आटे का डो हमारा लग चुका है और ये इस तरीके का गेहूं का आटा लेना है हमें। और गेहूं के आटे को कुछ इस तरीके से राउंड शेप में बेल लेना है और एक गिलास लेना है, उसकी सहायता से इस तरीके से हमें कुछ कट लगाना है, चार कट लगाने हैं अलग। तो आप लोग सोच रहे होंगे ये तो ठीक है, मगर इन्होंने गेहूं के आटे में क्या क्या डाला ये नहीं बताया, तो मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। अभी आप ये देखिए प्रोसीजर। इसके बाद हमें लगाना है जो पालक के आटे का, मटर का हमने आटा लगाया था वो, और उसके लिए मैंने लिए छोटी सी कटोरी, बिल्कुल ही पहले गिलास लिया था अब कटोरी। तो हमें इस इस चीज़ का ख्याल रखना है, जो हमने पहले कट किया है जो अंदर जाएगा उसके लिए हमें छोटा छोटा ही लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं। और इस तरीके का आलू का डो डाल के और ऊपर का एक्स्ट्रा आटा हटाते हुए इसको इस तरीके का राउंड शेप में बेल लेंगे। मैं चारों बेल भर के दिखा देती हूँ, मैंने चारों भर लिए। तो ये तो हो गई बात की बात। अब हम लगाएंगे गेहूं का आटा। उसके लिए लिया मैंने बाउल एक कांच का, आप चाहे तो आपके घर में प्लेट है बड़ी परात तो वो ले सकते हैं। ये तो हमें दिखाने के चक्कर में ऐसे बर्तन लेने पड़ते हैं। आटा मैंने कुछ ज़्यादा लिया है क्योंकि सादी रोटी भी बना सकते हैं इससे, पराठा भी, तो कोई दिक्कत नहीं। और इसमें डाला मैंने अजवाइन, बेसन दो चम्मच भर के लिया है मैंने, और नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें। और इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल आटा लगाने के लिए।
कुछ इस तरीके से। और इन सभी को हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स करते हुए लगा लेंगे एक नॉर्मली आटे का डो। जैसे हम रोटी बेलने के लिए आटे का डो लगाते हैं, उसी तरह लगाना कोई इसमें एक्स्ट्रा चीज़ नहीं करनी कि एक्सपेरिमेंट करना है, कुछ नहीं करना इसमें। और ये लगा लेंगे हम आटे का डो, पानी डाल देते हैं अभी। पानी डाल के नॉर्मली आटे का डो लग के रेडी हो चुका है हमारा। और इसमें हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे रिफाइंड ऑयल लगा के इस तरीके से। तो ये आटा भी हमारा रेडी हो चुका है तो इसके अंदर डालूँगी मैं। छोटी सी रोटी बेलनी है हमें, जैसे पूड़ी बेलते हैं उस तरीके की बेल लेनी है। उसके बाद ये ग्रीन पोर्शन है जो उसको अंदर डालना है और आलू वाला ऑलरेडी उसके अंदर है। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता बनने वाला है। आप जिसे भी खिलाओगे ना आपकी तारीफ़ ही करेगा। तो एक छोटा सा ढक्कन लेना है और उसको रोटी का जो हमने अंदर बेला है उसे प्रेस करके दबाना नहीं है, नहीं तो ख़राब हो जाएगा, वो चपटा सा हो जाएगा, वो फ्लावर नहीं बनेगा। इस तरीके के ढक्कन की सहायता से हमने ले लिया है, बीच में रखा था ढक्कन। और ये देखिए आप लोगों के सामने मैं करके दिखाती हूँ, एक मिनट। स्टैंड जो है वो मेरा हिल गया था। तो इस तरीके से हमें घुमा के ये देखिए ग्रीन ग्रीन बाहर की ओर आ चुका है। आप लोग देख सकते हैं फ्लावर बन रहा है, कितना बढ़िया बनने वाला है। और क्या बात है इस नाश्ते की, मैदा से मिलने वाली है छुट्टी। और खाइए गेहूं का क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता जो कि मज़ेदार होने वाला है। तो ये देखिए बिल्कुल ही यूनिक सा बन चुका है ये इस टाइम। बच्चों को खास करके बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और लंच बॉक्स में बच्चों के डालिए शॉर्ट ब्रेक के लिए तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और ये देखिए इसके ऊपर से डालेंगे हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल या पानी ग्रीस कर देना। उसके बाद काली तिल होती है, तिल, उसको डालना है। राई नहीं, काली वाली तिल, जैसे सफ़ेद तिल होती है वैसी काली तिल होती है, उसे डालना है और उसके बाद इसके ऊपर अच्छे से चिपका देना है। देखो कितना सुंदर लग रहा है। और ये कुछ मैंने वाइट कलर के भी बनाए हैं। ये देखिए आप लोग, हम, आप चाहे तो घी में या रिफाइंड में या सरसों के ऑयल में किसी में भी फ्राई कर सकते हैं इसे। तो मैंने चार से पाँच ही बनाए, तो मैंने इसको सरसों ऑयल में ही फ्राई किए हैं। एक साइड से जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तब दूसरी साइड से भी हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है इसे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। आप जिसे भी खिलाओगे काबिले तारीफ़ ही करेगा। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप लोगों को मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। चटनी के साथ एंजॉय कीजिए। Thank you for watch my video.